हेलो दोस्तों स्वारत है आपका हमारी यूटूब प्यानल रजय स्मार्ट लर्निंग में आज हम MS Excel में फर्मूलास का जो आगे कहा है इसमें नेमेंजर है यूज इन फर्मूला से लेक्शन तो हम इसके बारे में जानेंगे घ्रीम हम जैसे हम यहां पर एक डेटा बनाया है यहां पर दिख्याएगा, अगर हम इसको delete करना है, यहां से delete कर सकते हैं, और इसके बाद एडिट करना है, यहां से जा करके edit कर सकते हैं, यह बाद में हम बता देंगे, पहले यह define name चान लेते क्या है, जैसे यह define name है, ठीक है, तो हम एक यह select करते हैं, जैसे social science, define name पर click करते है देखिए यहां पर social science first start से select करेंगे ताकि मेरा यहां पर पता चले तो देखिए यहां पर है first यहां पर start से किये हैं तो यहां पर social science करके name आ गया है ठीक है अब यहां पर हम चाहिए कुछ comment डाल सकते हैं hello कुछ भी जो मन करें वो comment डाल सकते हैं यहां पर यह area इसका select है ठीक है यह workbook है sheet 1 1 2 2 काहां चाहिए sheet 1 में चाहिए sheet 2 में sheet 3 में and sheet 4 में या पर workbook या पर काम कर रहें वहां पर चाहिए तो हम फिलाल से workbook कर लेते हैं OK कर लेते हैं इदखी हुआ कुछ नहीए बस add हो गया है अब हम इसका जैसे maximum equal to maximum bracket open और यहाँ पर हम using formula पर वो आ जाएगा social science bracket close करते हैं enter देखिए जो इसमे social science में maximum number वो है 95 देखिए यहाँ पर तो यही आ जाएगा अगर हम इसके नीचे करेंगे कुछ भी यह नहीं आगा हम यहाँ पर चाहते हम minimum भी निकाल सकते हैं जैसे minimum sorry equal to minimum bracket open और यहाँ से using formula में जाएंगे social science कर लेंगे bracket close करेंगे enter देखिए इसमें सबसे minimum है वो 59 है ठीक है तो सिर्फ अभी जो यह देगा ना value वो सिर्फ इतना ही का देगा ना कि इधर हम लिखे देते हैं जैसे कि इसका यूज है कि हम जैसे कुछ भी अगर इसको add करना चाहिए total को हम यहां से add कर सकते हैं create from selection ठीक है left column right column यानि कि कहां कहां आप कई यह है तो हम सिर्फ यहां पर देते हैं यह row first में है okay करेंगे इसका भी हो जाएगा ठीक है तो बस यह था है